नमस्काब दोफ्तों कैसे हैं आप लोगों मेद्ट हों अच्छे और बहुत खुश रहें दोस्तों आज-की वीडियों में बात करने के लिए इंगली प्रोड के बारे में या फिर हम बोन सकते हैं कमोट के बारे में या फिर हम बोल सकते हैं यूरोप variety टॉलेट के बारे में आजकाल के टाइम पर बेसिकली देखा गया है कि इंगलीज टॉलेट का यूज बहुत जादा होने लगा है लेकिन यूज होने के साथ-साथ फिर भी बहुत सारी लोगों को च्छोड़ बाते पता नहीं होती है जिस कारण से होता कैं बहुत साइं मिश्टेक्स होती है बाद में चलके उन्हें चीजों के ऊपर बहुत ज्यादा खरचा होता है क्योंकि दोश्तों शुरुआ पता नहीं होता आप जैसे से अब लगवा तो लेते हो बाद में यूज करन करें अच्छी नहीं लगाइं दिसलाइक करें यहां मैं बैसिकली उन सारी बातों को बताने के लिया हूं जो बैसिक बैसिक चीज्ज़ों को ध्यान नहीं रखना चाहिए अगर नहीं रखते हो जान तो आगे चल करके आपको हो सकती है दिख्यान तो दोस्तों इस वीडियो को सुरूद से लेकर एन तक जरूर देखे ये वीडियो आज के time पर बहुत informative और बहुत जरूर यून वाली है हो सकता है यह पता हूँ लेकिन इन बातों यас बनवाते time पर बहुत जरूरी रूप से ध्यान रखे चलिए फटापर दोस्तों मैं आपको कमोड दिखाता और वहां पर उस कमोड दिखा करके सारी वीडियो में बात करता हूं अब जब भी आप English कमोड आप लेने वाले हों तो वहां पे एक important बात कर जरूर धियान रखें हें वह बात यह हैं कि एक आपको अच्छे द्रेंड का कमोड ले intelligence चाहे आप एक अच्छे एक शुक्नी का कमोड लेना है। इसका benefit क्या है। से benefit यह है कि अगर मांल दीजिए आन्य वाले आपको तो आपको और या चरह कर एक आपको अखें सिखाप और इसमें मतलब कि अर स्वेक्ट लेकर रोग्डम को फिर वड़ता होते हैं। दुकान दार बोलता है कि वो ईंट्ट तो इसमें भी है बट होता है कि काफी बार को कमोड निकाल के ले के जाना होता है दुकान पर तब दाकि और चेंज करके देते हैं जो कि बहुत ज़यदा आपको ठिक्कत देता है प्रॉलम देता है यहाँ पर होता कि जब भी आप कमोड लगा रहे हो तो लोगा सोच यह होता है कि एक टाइम पर लगा रहे हैं और इसको लंबे टाइम तक चलाना है तो इसमें जलती बार-बार खर्च ना है तो ऐसे में आप एक अच्छे ब्रैंड की तरफ जाओगे तो वह बार-बार आपका लगाना फिर टाइल टूटना पानी का काम करवाना कि कितना खर्चीला कितना लेंडि प्रोसेस है और इसकारण से इस प्रोसेस को लोग अगिनोर कर देते हैं और नए कंपनी का लगा लेते हैं लेकिन थोड़े से फैसे बचाने की च्छता कि लिए बाद में वही पैसे ऺटत्र का बहुत ज़्लेट का बहुत लोग जो मानते हैं वास्तु को अगर उनका गलट देटेक्शन में बमन जाता है तो वो बाद में change करते हैं direction, बादमे चेंज करता है direction जिस में बहुत बाए खरचा आता है पूरी तनुस्तिं था मतलब नुहिता है in सब चीजों से और फ्र 7 आप पाद में change करते हैं तो problem होती है अब यहां बात कर लेतें यहां परunta अब भी आपका ये कमोड है, अब इसका जो है ग्राउंड से, ग्राउंड से कितनी हाइट होनी जहीं यहां की, यह बहुत इंपोर्टन टॉपिक है, यह लगाते टाइम पर अकसर मिष्टरी हो गया, या आप लोगों को भी पता नहीं होता है तो आप लोग ध्यान नहीं देत कमफर्टेवल हो जाता है बैठना, तो ऐसे में आपको जब भी इसकी, जब भी इसको लगवा रहे हो, चाहिए कितना भी हो, तो इसकी हाइट को आपको कम से कम रखनी है, कम से कम कितनी रखनी है, आपको यहां पे पंदरा हिंची से लेकर के, सतरा इंची तक मैक्सिमम रख कम जाहो, तो उन्स सभी के लिए, बड़ा ही कमफर्टेवल हो जाहेगा, तौफ की क्या होता है यहां पे हम यह जेट प्रेशर का यूज, बहुत सारे लोग सही धंसे करना नहीं जानते है, यहां पर इस्में क्या होता है कि। चीज करना नहीं हो पाता है, तो ऐसे ह дела में कि यवाला प्रेशर भी जरूर लगवाएं बहुत रहता है लोग यह र लगवा लेते हैं इस्में प्राब्लम रहते है इसमें ऊपको बहुत कंफ़र्टेवल होता है यूज करना जगर आप भाथा लगाने की जूरतनी पड़ती है और इस लिए वह इसको लगवाए ज़रूर यहां पर के दोनों बहुत दोनों के बहुत ही इंपोर्टेंट है अपने काम के टाइम पर अगर आपके बाथ्रूम के आश्पार्ट थोड़ा सा गंदगी है तो आप इससे मार करके साफ भी कर सकते हो तो इस बात का जरूर ध्यान लगए कि दूनों को लगवाएं बहुत लोग क्या करते हैं यह नहीं लगवाएं यह खाली वह लगवा लगवा लेगे उसमें क्यों आपको आपको आसपा सफाई करनी पड़े तो बड़ी प्रॉब्लम होती है तो आपको अलग से पानी बाल्टी में लेकर फिर डालना पड़ेगा इसमें जो कि बहुत प्रॉब्लम मेटिक है जैट प्रेसर में कुछ गंदगी रहे गई तो आप जैट प्रेसर से भी मार करके साफ कर सकते हो अब एक इंपॉर्टेंट बात बहुत हो कि पानी प्रेसर एकांगे थिहा पानी फिर्वर्टे में और प्रेशर में रहीं होना चाहिए रहीं तो या के घर के लिए का कभी नहीं होना चाहिए यहां पोसेट में अक्सर देखा है होटलों में कहीं भी यह बात कर लोग जहां नहीं रखते हैं जहां पर की इसमें पानी का प्रेशर बहुत ज्यादा आने के करन क्या होता है की आपका प्रेशर बहुत आने के करन क्या होगा की प्रब्लम होती है इस इसमें अब दिवार के अंदर है या फिर अन्दर होता है तो ऐसे में ऑफ और बहुत है अधिके सब्सक्राइस वाला कि ख्राइप नहीं नुर्ण जब भी आप अगर अपना फ्लस टाइंक लगवा रहे हैं एक बात का जरूर ज़्यान रखें ऐसे दो बटन वाला जिसमें छोटा एक बड़ा इस तरह कि आछकल बहुत अलग डिजाइन कहने लगे हैं तो इसमें डिजाइन अपर डिपेंड करता कैसे अपर लगवा रही हो तो मैंने हमारा ऐसा लगा हुआ है तो इसमें फ्लस टाइं जब भी आप लगवाले चोटा बड़ा का क्या बेनिफिट है जब भी आप छोटा दवाते हो तो यहां पर आपका दो यहां पर बहुत ज्यादा हाड वेस्ट है तो उसके लिए आपका जब भी आप बड़ा इस बाद का आप जरूर ध्यान रखतें जब भी आप लगवा रहे हो तो बहुत लोग क्या होता है वो सिंगल फ्लश वाला सिंगल लगवाते है उसमें पानी बहुत जड़ा वेस्ट होता है जहां पानी की बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम है वहां पर इस चीज का बहुत करोगे तो इसमें कुछ बहुत जल्दी जाका पर लग जाता है यह एक हैट्रॉलिक प्रेसर वाला आता है जिसमें क्या होता है कि भुए बहुत आराम नावाज निकरेगा नीचे लगेगा या बहुत आराम से जाएगा तो यह ऐसा लेने से क्या होते है दिखने में करता है नॉर्मली अभी क्या है अब मैं इसको छोड़ दूं यह आवाज करेगा या फिर मैं इसको ज्यादा कर दूं तो यह अवाज करेगा तो यह एस चीश का धरूर जान रखें अब जब भी आप टॉलेट चीटी यूज करते हो तो उसको यूज करने के बाद इसको ऐसे ना भूले नॉर्मली क्या होता है लोग उसको खुला ही छोड़ देते हैं घर में खुला चोड़ने है कोई बेनिफिट ने क्या होता है कि गंदगी जो है वह आपके घर में हो सकती है तो यह वीडियो में यहां समाब करता हो हो सकता है यह सारी बाते आपको पहले भी पता ह पहले पता हो लेकिन यह सारी बाते बहुत हैं जब भी अपना टॉलेट शीट लगवा रहे हो निसाट बात हो इसको लोग ध्यान नहीं रखते बात में क्या होता है कि बात में इससलो चकर में दौरा तुड़वा और तुड़वा खर्चे अलग से लगवा तो इस बात को अब अपना अच्छा टारेट सेट या अच्छा बातरूम बना सकते हो चला जोस्तों जै हिंद जै भारत जल्दी मिलते हैं अगली और एको रिपोर्टेट वीडियो में